फ्रेंड्स आज हम क्वेश्चन करेंगे आगे कुछ और एक क्वेश्चन है जो एटॉमिक नंबर 117 और 120 है, उसको अगर खोज लिया जाए, डिस्कवर कर लिया जाए तो उसको कहाँ रखेंगे। एक कंसेप्ट होता है फ्रेंड्स कि अगर मतलब कि एलिमेंट जो होता है ना, जैसे 112 है तो ग्रुप 12 में रखा जाएगा, 113 है तो ग्रुप 13 में रखा जाएगा, 114 है, मतलब कि 110 के बाद के जो एलिमेंट होते हैं ना उनको बाद वाले नंबर के ग्रुप में रखा जाता है। जैसे मैं बोलता हूँ 117 तो इसको ग्रुप 17 में रखा जाएगा। तो अपन अगर पीरियोडिक टेबल देखी जाए 118 होगा तो ग्रुप 18 में रखा जाए, रखा जाएगा, ठीक है। इसको अपन देखते हैं, ठीक है। अब अपने को कौन कौन सा बोला, एक सौ, एक सौ सत्रह बोला, तो 117 कौन से ग्रुप में रखा जाएगा, ग्रुप 17 में। और ग्रुप 17 में कौन सा ब्लॉक आता है, पी ब्लॉक, ये 117 आ गया, ठीक है। 117 नंबर को किस में रखा जाएगा, 17 नंबर ग्रुप में। 113 होता तो ग्रुप 13 में रखते, 14 होता तो ग्रुप 14 में रखते, 15 होता तो 15 में रखते, 16 होता तो 16 में, 17 है तो किसमें रखेंगे, ग्रुप 17 में रखेंगे। तो ये इसका आंसर तो आ गया पी ब्लॉक हो गया, ठीक है। अब आते हैं 120 पे, 118 होता तो किसमें रखते, इसमें। इसके बाद आगे तो कुछ है नहीं तो वापस एस ब्लॉक में जाएंगे, तो 119 को इसमें रखेंगे, 120 में रखेंगे इसमें, ठीक है। 120 को रखेंगे इसमें, तो 120 को अपन ने किसमें रख दिया, 120 को रख दिया अपन ने एस ब्लॉक में, ये एस ब्लॉक है, ठीक है। तो आंसर क्या चला जाएगा 100। आप इसको है ना मतलब बिना ऐसे सॉल्व टेबल के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपको बस ये ये तो मैं समझाने के लिए पीरियोडिक टेबल साथ में बनाया था, लेकिन आपको बस इतना ही याद रखना है कि एक सौ सत्तर जो ग्रुप नंबर होता है ना 110 के बाद में, उसी का ये लास्ट का नंबर होता है। तो ये ग्रुप नंबर 20 हो गया, 20 का मतलब हो गया कि अब आप 18 के बाद में देखोगे 19 वाला उसमें आ जाएगा फर्स्ट पीरियड में और इसमें आ जाएगा सेकंड पीरियड में, ठीक है, हो गया। तो 117 आ गया पी में और ये आ गया एस में। ऐसा क्वेश्चन एक आया भी था 2017 में क्वेश्चन आया था कि एक सौ, एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 114 है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा। अब 114 है, एक सौ, दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है, ठीक है, आप जाके देखना करना उसको आज। 114 मतलब वो कौन से ग्रुप का है, ग्रुप नंबर 14, मतलब कि कार्बन फैमिली का है, कार्बन फैमिली का है तो आंसर कार्बन फैमिली होगा। और कार्बन फैमिली का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है N S two N P two, ये होता है, और वही आंसर गया था उसका, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है अपने नीट में। अगला है मेटलिक कैरेक्टर बताना है, ठीक है। मेटल आपको पता है एस ब्लॉक वाले सारे मेटल होते हैं लगभग, अब बेरिलियम वगैरह को छोड़ दो तो उनमें थोड़े नॉन मेटल के कैरेक्टर होते हैं, और बेरिलियम के कंपाउंड जो होते हैं वो कोवेलेंट होते हैं, इसीलिए थोड़ा बहुत बोलते हैं उसको। पी ब्लॉक में मेट जनरली नॉन मेटल आते हैं, हालांकि एल्यूमिनियम वगैरह मेटल भी होते हैं और मेटलॉइड भी होते हैं कुछ कुछ, ठीक है। और यहाँ पर तो अपने एस ब्लॉक और पी ब्लॉक ही है, तो एस ब्लॉक वाले जो होंगे ना वो ज़्यादा मेटलिक कैरेक्टर रखेंगे, तो एस ब्लॉक वाले को तो आगे रखना है, इसने सोडियम को पीछे रख दिया तो इसको तो हटा दो।
इसने सोडियम को आगे रखा, ठीक है। और डाउन द ग्रुप जाते हैं पीरियोडिक टेबल में तो मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ते हैं, डाउन द ग्रुप जाने पर मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ते हैं। तो और मतलब पीरियोडिक टेबल में डाउन द ग्रुप जाओगे आप तो मेटेलिक कैरेक्टर क्या होंगे, बढ़ेंगे। और पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जाओगे तो मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीज होंगे। आप देख रहे हो ना, लेफ्ट साइड में कौन है, एस ब्लॉक है, एस ब्लॉक वाला मेटल है। राइट साइड जाओगे तो पी ब्लॉक आएगा ये, तो यहाँ पे नॉन मेटल होंगे, तो मेटेलिक कैरेक्टर अपने आप कम हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा अगर बुरा अगर होगा, नॉन मेटल होगा, तो वो होगा आपका फास्फोरस। इसमें फास्फोरस को सबसे आगे लगा रखा है, तो ये भी नहीं हो सकता ऑप्शन। और उसके बाद में सोडियम और मैग्नीशियम में देखोगे ना, तो सोडियम और मैग्नीशियम ऐसे होते हैं, सोडियम यहाँ मैग्नीशियम यहाँ, तो मैग्नीशियम राइट साइड है, राइट साइड है तो उसका मेटेलिक कैरेक्टर कम होगा, ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। और बेरिलियम और सोडियम में से ये सो बेरिलियम का ज़्यादा बता रहा है, तो बेरिलियम का ज़्यादा नहीं हो सकता। तो सबसे ये देखिए, ये सबसे बेस्ट है मेटेलिक कैरेक्टर। अब लेफ्ट टू राइट जा रहे हो तो मेटेलिक कैरेक्टर कम होगा ना चाहिए, जो लेफ्ट में होगा पीरियोडिक टेबल में उसका मेटेलिक कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होगा। अगला है एटॉमिक नंबर 10 है, उसके बारे में क्या गलत है। एटॉमिक नंबर 10 पे कौन आता है, आपका नियॉन आता है, नोबल के साथ ही नियॉन, आपको पता ही होता है, 2 10 18 ये सब याद रखते हैं ना। नोबल गैस की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जैसे ये रहा, ये रहा यहाँ पे, अब इसको देखिए, ये हो गया दो दस अठारह छत्तीस चौवन छियासी और एक सौ अठारह, दस नंबर पे आ गया नियॉन। एलिमेंट इज मोनोएटॉमिक, सही बात है, नियॉन कभी भी एन ई टू या एन ई थ्री में नहीं रहता है, तो ये स्टेटमेंट तो सही है। It has zero almost zero electron affinity, इसको किसी से कोई बॉन्ड ही नहीं बनाना होता है, ये अकेला रहता है, तो इसको कहाँ इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की रिक्वायरमेंट है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। इस form a covalent network solid, network solid का मतलब होता है जैसे कि सल्फर एस एट बना दिया, कार्बन का डायमंड होता है जो नेटवर्क सॉलिड बना देता है, तो ऐसा कोई ये बना तो थोड़ी, ये तो अकेला नियॉन के फॉर्म में रहता है, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही या फॉल्स स्टेटमेंट ही अपना आंसर है। Following are configuration for atom, ये चार एटम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिए हुए हैं, ठीक है, अपने को इनके बारे में बताना है। अब देखिए पहले तो इनको, इनको एलिमेंट्स को पहचानना पड़ेगा इस, इस क्वेश्चन में, तो एलिमेंट को पहचानते हैं। ये क्या है, पहला वाला N S two N P three, N S two N P three, देखिए बोरॉन फैमिली का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है N S two N P one, carbon का होता है ये आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए N S two N P two. और बोरॉन के बाद आता है नाइट्रोजन फैमिली, उसका होता है N S two N P three.
और ऑक्सीजन का होता है N S two N P four. और उसके बाद आता है halogen N S two N P five और N S two N P six उसका होता है नोबल का। ये याद होना चाहिए। अब पूरे जो भी नाइट्रोजन फैमिली में आएगा ना, सबका यही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो N S two N P three किसका हो गया? नाइट्रोजन फैमिली। थ्री यहाँ पे क्या बताता है? पीरियड को। तो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के बाद फास्फोरस आता है। नाइट्रोजन कौन से पीरियड में आता है? सेकंड। तो ये आ रहा है सेकंड पीरियड, थर्ड पीरियड में, तो हो जाएगा फास्फोरस। ये अगला है four S two four P three, मतलब फोर्थ पीरियड नाना पार्ट, ये हो जाएगा उसके फास्फोरस के नीचे वाला कौन? आर्सेनिक। कैसे पता लगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख करके। ये two S two two P five है, मतलब हेलोजन का है, और टू है मतलब सेकंड पीरियड में आ रहा है, तो कौन सा हो गया? फ्लोरीन हो गया। ये थ्री एस वन है, थ्री एस वन किसका होता है? आप देखोगे एस वन होता है फर्स्ट ए का, एस ब्लॉक में, ठीक है। लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन जिसमें जा रहा है वही उसका ब्लॉक होता है, तो ये एस ब्लॉक का है और थ्री एस वन सोडियम है। एलिमेंट पहचान लिए, उसके बाद अपन देखते हैं स्टेटमेंट। बोलता है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, क्यू की जगह क्या रख दूं मैं? आर्सेनिक रख देता हूँ। आर की जगह क्या रख देता हूँ? फ्लोरीन रख देता हूँ। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, और उसके बाद में हाँ आर्सेनिक और फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है वो ये वाला ऑर्डर जो है ना गलत दे रखा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी तो फ्लोरीन की ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है ना फ्लोरीन होता है आपके पीरियोडिक टेबल में ऊपर और आर्सेनिक होता है नीचे, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है ना डाउन द ग्रुप डिक्रीज करती है, तो आर्सेनिक की कम होनी चाहिए थी, लेकिन इसने ज़्यादा दिखा रखी है और अपने को इनकरेक्ट ही पहचानना था, तो यही इनकरेक्ट है। बोलता है phosphorus sulphur chlorine fluorine most least negative कौन सा होगा, मतलब सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होगी और सबसे कम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होती है। तो पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है ये वो होती है क्लोरीन की, तो ये दोनों ऑप्शन तो हटा ही दो, क्लोरीन ऑप्शन में है तो क्लोरीन होगा। अब सबसे जो कम है, अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग मैं पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे कम नहीं बोल रहा हूँ, जो ऑप्शन दिए उसमें से कम किसकी होगी, तो हेलोजन की तो सबसे ज़्यादा ही होती है, तो ये फास्फोरस जो होता है नाइट्रोजन फैमिली उनकी पॉजिटिव होती है, ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन जाएगा इसका। ये किसका ऑर्डर है जो दिया हुआ है, ठीक है। देखिए ये मैं आपको बताता हूँ अपने ऑर्डर, अपने सीजे में क्या चीज़ है, दो ही ऑर्डर है, एक तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की मेन ऑर्डर जो बड़े बड़े आते हैं वो, हालांकि साइज वगैरह के भी ऑर्डर आ सकते हैं। अब पहले अपन बात करते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की, फिर आयोनाइजेशन पोटेंशियल या आईपी का, आईपी या आईई एक ही बात होती है, और साइज वगैरह का। साइज के केस में क्या होता है, लेफ्ट टू राइट जाते हैं ना तो साइज कम होती जाती है, ठीक है, और डाउन द ग्रुप जाते हैं तो साइज इंक्रीज हो जाती है, तो साइज में तो ये गलत है ऑर्डर। और ई एन क्या होती है, ई एन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, बिना एक्सेप्शन के राइट साइड बढ़ती जाती है, लेकिन इसने क्या कर दिया, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को आगे पीछे कर दिया, तो ई एन भी नहीं हो सकता, ठीक है। और यही क्वेश्चन अपने 2018 में आया हुआ है नीट में। थोड़े बहुत ऑप्शन को बदल देता है या क्वेश्चन को पूछने का तरीका बदल देता है, लेकिन ऑर्डर तो यही पूछा था उसने। तो देखिए अब आपको मैं आईपी के दो ऑर्डर लिखाता हूँ, ठीक है। आईपी में क्या होता है, पहले आईपी या ये एक ही बात है, ठीक है। तो आईपी में ये होता है, आप डायरेक्ट ऑर्डर रख दो, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। आईपी क्या होती है, लेफ्ट टू राइट जाओगे तो लेफ्ट टू राइट जाओगे तो इंक्रीज होगी, पहली बात तो ये। फिर उसमें आता है एक्सेप्शन। देखो पहले लिथियम की आती है, फिर बोरॉन और बेरिलियम में एक्सेप्शन होता है, फिर कार्बन, फिर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में एक्सेप्शन होता है। ये फर्स्ट आईपी का ऑर्डर होता है। आईपी भी अलग-अलग पूछी जाती है, आपको आईपी फर्स्ट आईपी भी पूछेगा और सेकंड आईपी ही पूछेगा। तो आईपी का ऑर्डर यही होता है फर्स्ट आईपी का। तो मैं चार ऑर्डर आपको लिखाता हूँ, आप उसको माइंड में रखना। देखिए पहले आईपी का ऑर्डर लिखाता हूँ मैं, ठीक है, वो भी कौन सा, फर्स्ट, सेकंड पीरियड का, सेकंड पीरियड का आईपी वन, वो यही ऑर्डर है जो दिया हुआ है। लिथियम, फिर आना चाहिए था बेरिलियम, लेकिन यहाँ पर एक्सेप्शन आ जाता है और बोरॉन आता है, फिर बेरिलियम, फिर आएगा कार्बन, फिर नाइट्रोजन आना चाहिए था, लेकिन नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होता है, इसलिए ऑक्सीजन पहले आता है, फिर आता है नाइट्रोजन, फिर आता है फ्लोरीन और फिर आता है नियॉन। ये ऑर्डर जो आपको दिया हुआ ना, यही वाला ऑर्डर। अब सेकेंड पीरियड की आईपी टू का ऑर्डर, इसमें क्या करते हैं, जो एक्सेप्शन था ना उसको वापस सही करते हैं। मतलब एक याद करने का तरीका है कि जो एक्सेप्शन था उसको सही कर दो और उसका पड़ोसी है ना उसको बीच में बिठा दो, यानी कि इन दोनों में एक्सेप्शन था और इन दोनों में एक्सेप्शन था, तो इन दोनों को वापस उल्टा पुल्टा कर देंगे और इसके पड़ोसी को यहाँ बीच में बिठा देंगे, इनके पड़ोसी को बीच में बिठा देंगे। एक्सेप्शन को सही करेंगे और पड़ोसी को बीच में बिठा देंगे। ये क्या हो जाएगा, I P to का ऑर्डर हो जाएगा। तो I P to का ऑर्डर क्या हो जाएगा, और देखिए सबसे पीछे आ जाएगा नियॉन, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा बेरिलियम, उसके बाद पड़ोसी बीच में आएगा कार्बन, फिर आएगा बोरॉन। किया ना हमने, पड़ोसी को बीच में बिठाया और इनको एक्सेप्शन को सही किया। उसके बाद आएगा नाइट्रोजन, फिर आएगा इनका पड़ोसी बीच में फ्लोरीन, फिर आ जाएगा ऑक्सीजन और फिर आ जाएगा लिथियम। ये हो गया सेकेंड पीरियड का फर्स्ट आईपी, ये सेकंड पीरियड का सेकंड आईपी, ठीक है। आप लिख लीजिए, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट आईपी तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं अगर थर्ड आईपी की, थर्ड आईपी की, ठीक है। पहले थर्ड आईपी के, थर्ड आईपी की अपन कोई पूछेगा नहीं, ठीक है। अपन थर्ड पीरियड की आईपी की बात करते हैं, थर्ड पीरियड की।
थर्ड पीरियड की बात करते हैं तो उसमें एलिमेंट कौन कौन से होते हैं, पहले एलिमेंट के नाम लिखते हैं, पेन चेंज कर लेता हूँ मैं आपको, ठीक है। वो होता है सोडियम, ना, मग, अल, सी, पस, कल, अरना, ठीक है। और उसके ऊपर कौन था, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen और फ्लोरीन और नियॉन। तो जो यहाँ ऑर्डर था ना वही वहाँ रहेगा। वहाँ कहाँ कहाँ एक्सेप्शन था, देखिए यहाँ एक्सेप्शन था बेरिलियम और बोरॉन में, तो यहाँ मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम में एक्सेप्शन होगा। ये मैग्नीशियम एल्यूमिनियम वाला तो तीन चार बार नीट में पूछ चुका है। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में एक्सेप्शन था तो यहाँ फास्फोरस और सल्फर में होगा। तो ऑर्डर ऑल ओवर वही रहेगा, बस एक्सेप्शन जो था ना वो बदल गए हैं, मतलब वही उसी टाइप का है। तो क्या ऑर्डर आ जाएगा, फर्स्ट आईपी का, ठीक है। पहले अपन फर्स्ट आईपी का लिखते हैं, ये आप लिख दीजिएगा फर्स्ट आईपी, थर्ड पीरियड की है। तो सोडियम, फिर एल्यूमिनियम आएगा, फिर मैग्नीशियम आएगा, वही के वही एक्सेप्शन है। तो याद तो एक को किया, दूसरा तो अपने आप याद हो गया ना, मैग्नीशियम। उसके बाद कौन आएगा, सिलिकॉन, उसके बाद में सल्फर आएगा, फिर फास्फोरस आएगा, फिर क्लोरीन आएगा, फिर आर्गन आएगा। अब अगर इसकी सेकेंड आईपी लिखनी है तो वही तरीका वापस कि पड़ोसी को बिछाड़ो, मतलब जो एक्सेप्शन था उसको सही कर दो और पड़ोसी को बीच में बिठा दो, पड़ोसी को बीच में बिठा देंगे तो क्या आ जाएगा, सबसे कम एल्युमिनियम, सॉरी मैग्नीशियम था ना, मैग्नीशियम, फिर इसका पड़ोसी बीच में सिलिकॉन, फिर एल्युमिनियम, फिर आ जाएगा आपका फास्फोरस, फिर बीच में पड़ोसी आ जाएगा क्लोरीन, फिर सल्फर, फिर आ जाएगा आपका सोडियम, और आर्गन जो था सबसे पीछे आ जाता है, आगे वाला सबसे पीछे और पीछे वाला सबसे आगे। तो ये आपके ऑर्डर हो गए आईपी के, फर्स्ट आईपी और सेकंड आईपी, कौन कौन से पीरियड की, थर्ड पीरियड की और सेकंड पीरियड की, यही पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। तो ये आईपी का ही ऑर्डर था जो पूछा हुआ है 2018 में। अगला क्वेश्चन है, which of the following represent correct order of increasing first. अब यही वापिस वही पूछ लिया इन्होंने, पूछ लिया वापिस वही, ठीक है। तो अपने को पता है आईपी के बारे में अपन इतना जानते हैं, लेफ्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी यानी कि आई ई, आई ई या आई पी एक ही बात होती है, आयोनाइजेशन पोटेंशियल बोलो या आयोनाइजेशन एंथैल्पी बोलो, ठीक है। तो कैल्शियम मतलब न्यूमेरिकली जब अपन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तब उस टाइम में, ठीक है, कैल्शियम, सल्फर, बेरिलियम, ये सब आर्गन का। अपने को कुछ नहीं बोला है, नहीं सॉरी फर्स्ट बोला है, और कुछ नहीं बोले तो अभी फर्स्ट ही मानते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वाली आर्गन की ही ज़्यादा होनी चाहिए, ये अपन अभी लिखा ही है, लेकिन इसने सल्फर के साथ में ये सेलूरियम भी दे रखा है। सेलूरियम कहाँ आता है, सल्फर फैमिली में आता है, ठीक है। तो लेफ्ट टू राइट इंक्रीज होती है, और इसको अगर पीरियोडिक टेबल से अगर अपन देखें तो कहाँ कहाँ है एलिमेंट, पीरियोडिक टेबल को नीचे लेके आते हैं इसको।
ठीक है, कौन कौन से एलिमेंट है? एक तो है आपका सल्फर, बताने के लिए बता रहा हूँ आपको यहाँ पे, एक तो ये सल्फर रह गया, ठीक है। उसके बाद एक है कैल्शियम, ये यहाँ है, ग्रीन पेन कर लेता हूँ, दिखेगा। कैल्शियम है, सल्फर है, बेरियम है यहाँ पे, और उसके बाद में बेरियम के बाद में और कौन हो सकता है, और कौन दिया गया, सेलूरियम, ये सेलूरियम है, और उसके बाद में आर्गन दिया हुआ है, और इतने ही दिए, पाँच एलिमेंट दिए, ठीक है। अब आप इतना कंसेप्ट इसमें ना मिक्स क्वेश्चन दे दिया तो आप रटा, रटा हुआ ऑर्डर काम आएगा नहीं, मिक्स ऑर्डर दे दिया तो आपका कंसेप्ट ये लगेगा, लेफ्ट टू राइट जाओगे तो आईपी इंक्रीज होगी, अप टू डाउन जाओ, मैं इसे लिख देता हूँ, लेफ्ट टू राइट जाओगे तो ठीक है, तो क्या होगी, आईपी इंक्रीज होगी, अप टू डाउन जाओगे तो आईपी डिक्रीज होगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे ज़्यादा जो राइट साइड में है कौन है, आर्गन है, तो आर्गन को सबसे आगे होना चाहिए, वो सब में है, तो आर्गन का तो कोई मतलब ही नहीं है, वो तो कोई क्वेश्चन में सॉल्व करने में हेल्प कर ही नहीं रहा आपने, ठीक है। उसके बाद में ये कैल्शियम और बेरियम ये तो पीछे होना चाहिए, तो इसमें बेरियम को आगे रख रखा है, तो ये भी गलत है, ठीक है, इसमें बेरियम को आगे रख रखा है तो ये गलत है। और उसके बाद में सल आर्गन के बाद कौन आ सकता है, देखिए आर्गन के बाद सल्फर या सेलूरियम आएंगे, क्योंकि यही राइट साइड में, और अब राइट साइड में मिल गया तो अपन देखेंगे राइट साइड में जो ऊपर है ना उसकी आईपी ज़्यादा होगी, तो सल्फर की ज़्यादा होगी, तो सल्फर की ज़्यादा होगी, फिर सेलूरियम में क्या आएगी, और कैल्शियम और बेरियम में देखोगे तो बेरियम नीचे, नीचे वाले की क्या होती है, कम होती है, तो नीचे वाले की कम होगी, तो इसका आंसर होगा थर्ड ऑप्शन। ओके, मतलब कि ये कंसेप्ट लगाना था कि लेफ्ट टू राइट इंक्रीज होती है और अप टू डाउन डिक्रीज होती है। ये एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, क्या क्या बनता है। तो बोरॉन के पास में वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होता है, डी ऑर्बिटल नहीं होता है, तो बोरॉन मैक्सिमम जनरल तीन बॉन्ड बनाता है, लेकिन उसमें एक अगर उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है, उसमें कोई लोन पेयर वगैरह डाल दे तो वो चार बॉन्ड बना सकता है, छः तो कभी बना ही नहीं सकता, ठीक है। और aluminium L A L F six बनाता है, ये एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, आप एन सी ई आर टी में इंडेक्स क्वेश्चन है और वो देखिएगा जरूर, ठीक है। आया हुआ क्वेश्चन है ये एम्स में। कौन सा ऑर्डर रॉन्ग है, रॉन्ग ऑर्डर पूछा आपने से, ठीक है। फर्स्ट अब जस्ट अपन आईपी पढ़ के ही आए हैं, तो आईपी में अपन ने क्या पढ़ा था, पहले आएगा लिथियम, फिर आएगा बोरॉन और बेरिलियम में एक्सेप्शन था, फिर कार्बन, फिर आएगा ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में एक्सेप्शन था, फिर आएगा फ्लोरीन और फिर आएगा नियॉन। ये भी अपन रट के आए हैं। और इसने क्या कर दिया, बेरिलियम और बोरॉन में एक्सेप्शन दिखाया ही नहीं है, तो ये इनकरेक्ट हो गया, सीधी सी बात है ना। तो आईपी के ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगला है थोरियम का। थोरियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने से पूछा है। अब इसमें इंपॉर्टेंट ये होता है ना कि थोरियम आपका कहाँ आ रहा है। थोरियम आता है आपका एफ ब्लॉक में। थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पुराने आम कम बिकेंगे, इस टाइप से आप याद करते हो ना, तो ये थोरियम आता है 90 नंबर पे, ठीक है। और उसके इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बना। पहली बात तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आपको याद हो तो डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के याद ही होने चाहिए, ट्रिक से याद करवाते हैं, मैं भी याद करवा दूंगा आपको, ठीक है, एक अलग से वीडियो बना करके। दूसरी बात, थोरियम एक ऐसा एलिमेंट होता है जो एफ ब्लॉक का होता है लेकिन उसमें एफ जीरो होता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और पूछते रहते हैं, ठीक है। और 2016 में ऐसा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डी ब्लॉक का पूछा हुआ है। Which, which property decrease from left to right, बोला लेफ्ट टू राइट जाओगे तो कोई प्रॉपर्टी है एक्स, वो डिक्रीज होती है। Across the period and increases from top to bottom. अब अप टू डाउन जाओगे मतलब टॉप टू बॉटम, तो क्या होनी चाहिए, इंक्रीज होनी चाहिए। अब वो प्रॉपर्टी कौन सी है, एटॉमिक रेडियस। एटॉमिक रेडियस ये बात सही है एटॉमिक रेडियस के बारे में। एटॉमिक रेडियस आपको पता है लेफ्ट टू राइट जाओगे तो क्या होती है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो साइज कम होती जाती है। ये कब होता है, लेफ्ट टू राइट में। और अप टू डाउन में क्या होता है, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है तो साइज बढ़ती है, सेल का नंबर बढ़ने से साइज बढ़ती है। ये इसके रीजन भी पूछते हैं कभी कभी क्यों बढ़ती है, लेफ्ट में लेफ्ट और राइट टू डिक्रीज क्यों होती है और अप टू डाउन इंक्रीज क्यों होती है, ठीक है। तो ये एटॉमिक साइज तो होगा ही होगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक ऐसी चीज़ है जो अप लेफ्ट टू राइट इंक्रीज होती है, तो ये सेकंड नहीं हो सकता। आईपी का ऑर्डर अपन ने देखा था, आईपी डिक्रीज नहीं होती है, IP left to right increase होती है, एक्सेप्शन तो हो सकता है बीच में बस, तो ये भी नहीं होगा। मेटालिक कैरेक्टर जस्ट अपन अभी पढ़ के आए थे, metallic character left to right decrease होता है, सही बात है, ठीक है। मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है, लेफ्ट टू राइट क्या होता है, डिक्रीज होता है, सही बात है। और अप टू डाउन जाओगे तो इंक्रीज होता है, तो इसका आंसर क्या जाएगा, first and four. Metallic character भी अप टू डाउन इंक्रीज होता है। ओके, उसके बाद में अगला क्वेश्चन है अपने पास में, which of the following statement are not correct, not correct पूछा है। The electronegativity of silicon is greater than carbon. Carbon और सिलिकॉन एक ही फैमिली में आते हैं, और पूछ रहा है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में एक एक्सेप्शन होता है कि सेकेंड पीरियड की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी थर्ड पीरियड से कम होती है, ये इंपॉर्टेंट बात होती है, तो सिलिकॉन की ज़्यादा हो जाएगी।
ठीक है, सिलिकॉन की ज़्यादा हो जाएगी, तो the silicon is greater than, हाँ तो सिलिकॉन की सही, ये स्टेटमेंट सही है और अपने को गलत स्टेटमेंट पहचानना है। Beryllium oxide is amphoteric, B two O is acidic. कौन एसिडिक होता है कौन बेसिक होता है, इसके बारे में भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और आता रहता है हमेशा। एम्फोटेरिक कौन है, आप कोई सा भी पेपर उठा के देख लीजिए, ये हमेशा क्वेश्चन आता है कौन सा एम्फोटेरिक है। तो सुनो जनाबे अली बेकार गए सब पंजाबी ऐसे, सुनो जनाबे अली बेकार गए सब पंजाबी ऐसे। इनके ऑक्साइड जो होते हैं वो होते हैं एम्फोटेरिक। इनके ऑक्साइड कैसे होते हैं? एम्फोटेरिक होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, फाइव स्टार जैसा एम्फोटेरिक होते हैं। और बाकी नॉन मेटल वाले जो होते हैं वो होते हैं एसिडिक, और मेटलिक जो होते हैं वो बेसिक होते हैं। ये जनरल कंसेप्ट होता है। तो बी टू ओ थ्री क्या है? नॉन मेटल है, बोरॉन नॉन मेटल है तो वो एसिडिक होगा, सही बात है। और बेरिलियम इसमें आ रहा है तो क्या हो जाएगा? एम्फोटेरिक हो जाएगा, सही बात है, ये स्टेटमेंट भी सही है। The I P of thallium is less than aluminium. देखिए इसमें एल्यूमिनियम जो बोरॉन फैमिली होती है ना, उसमें बड़े भयंकर भयंकर एक्सेप्शन आते हैं, ठीक है। बोरॉन फैमिली में बड़े भयंकर भयंकर एक्सेप्शन आते हैं, साइज में आता है, आईपी में आता है, ई में आता है, सब में एक्सेप्शन आता है, ठीक है। और कॉपर और द आयोनाइजेशन एनर्जी और कॉपर ये जो आता है ना, third period, fourth period, sorry three D, four D और फाइव डी, इसमें भी एक्सेप्शन आता है। द, पहले इसमें भी एक्सेप्शन आता है और बोरॉन फैमिली में भी एक्सेप्शन आता है, ठीक है। इसमें क्या होता है आपको पता है, आईपी के ऑर्डर में क्या होना चाहिए था, ये आईपी का ही ऑर्डर पूछ रहा है ना, आयोनाइजेशन एनर्जी, उसमें आपको पता है डाउन द ग्रुप डिक्रीज होना चाहिए था, तो ऐसे होना चाहिए थ्री डी की सबसे ज़्यादा, फिर फोर डी की, फिर फाइव डी की, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अब देखिए कॉपर किस में आता है, थ्री डी सीरीज में आता है, और, अ, zinc group is less than representative elements. तो ये स्टेटमेंट तो सही है, ऐसा होना जैसा होता है ना वैसा होना चाहिए एक्सेप्शन में फॉर्म। ये थे, अ, टी एल की लेस देन एल्यूमिनियम, अब टी एल की लेस देन एल्यूमिनियम होना चाहिए था लेकिन होता नहीं है क्योंकि एक्सेप्शन आ जाता है, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और अपना इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही आंसर है। मतलब कि टी एल का जनरली होता क्या है, बैंगन, आलू, गाजर, ये एलिमेंट ऐसे होते हैं, बैंगन, आलू, गाजर इन थैला। अब, अब डाउन द, अपने को पता है ना कि डाउन द ग्रुप डिक्रीज होती है, तो टी एल की कम होनी चाहिए थी लेकिन कम होती नहीं है, ठीक है।
ऐसे होता है, बेताल गाए गाना, गाना मैं मैं इसको रट रखा हूँ, आपको भी रटा देता हूँ चलो, क्योंकि डायरेक्ट ऑर्डर भी पूछ सकता है क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो बेताल गाए गाना ऑल इन वेल, ये ऑर्डर आ जाता है। अब बोरॉन की सबसे ज़्यादा होगी इसमें, बोरॉन फैमिली में हर चीज़ में एक्सेप्शन है, आईपी में एक्सेप्शन है, ईएन में एक्सेप्शन है, साइज में एक्सेप्शन है, ठीक है। तो आज आप आईपी का ऑर्डर याद कर लो, जब अगली बार कुछ और एक्सेप्शन आएगा तो वो और भी रटा दूंगा मैं आपको। तो ये हो गया इसका एक्सेप्शन। बेताल, इसको रटने का ट्रिक बनाया था मैंने, बेताल, बेरिलियम, बोरॉन और टीएल। अब यहाँ आपको ये स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा, टीएल की लेस देन है, जबकि लेस देन नहीं है, टीएल और एल्यूमिनियम में टीएल ज़्यादा है, भले एक्सेप्शन, वो एक्सेप्शन की वजह से है लेकिन है ज़्यादा। बेताल गाय गाना, जीए का मतलब होगा गाय गाना, कौन सा गाना? All is well, all is well होता है पर यहाँ ऑल इन वेल, ठीक है, ओके। तो आंसर क्या चला जाएगा? थर्ड। ये ऑर्डर आपको एनसीईआरटी में दिया हुआ है पी ब्लॉक इलेवंथ का में, और आपको रटना है। कैसे रटना है? बेताल गाय गाना, ऑल इन वेल। साइज का ऑर्डर और बता देता हूँ मैं आपको। होना क्या चाहिए था? डाउन द ग्रुप इंक्रीज होनी चाहिए, बैंगन, आलू, गाजर इन थैला। तो साइज में, ये साइज़ का जो ऑर्डर है ना वो 2018 में पूछा हुआ है, 2017 या 2018 में पूछा हुआ है। और ये ऑर्डर भी एम्स में दो से तीन बार पूछा हुआ है। पी ब्लॉक में टेबल बनाना के दिए हुए हैं, उनकी वैल्यू देख करके और उस वैल्यू से क्वेश्चन आते हैं ऐसे। तो यहाँ पर क्या होता है, ऐसे ये ऑर्डर होना चाहिए था, ये होना चाहिए था, लेकिन होता क्या है, बोरॉन, फिर गैलियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर इंडियम, और इंडियम और थैलियम लगभग बराबर होते हैं। अब अगर पूछ ले, मैं साफ लिख लेता हूँ थोड़ा सा यार, जगह की कमी से, okay. Boron, gallium, aluminium, indium और थैलियम। इंडियम और थैलियम लगभग बराबर होते हैं, लेकिन थैलियम बड़ा होता है, ठीक है। तो कोई सा भी ऑप्शन आएगा, बराबर या बड़ा वाला, दोनों चलेंगे, ठीक है। ये साइज़ का ऑर्डर है और ये किसका ऑर्डर है? आईपी का। ये दोनों ऑर्डर आप याद कर लो, ठीक है। एक होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में लगा दूंगा। उसका एक ट्रिक मैंने बना रखा है, अमित अमित गुप्ता इन तालाब, ठीक है। अभी मुझे और काम है, मेरा अलार्म बज गया है, तो मुझे फटाफट से ये जितने क्वेश्चन मैंने लिए हैं वो करवाने हैं, इसीलिए। तो आप ये जो साइज़ का ऑर्डर था वो रट लेना अच्छे से, ठीक है। दो ऑर्डर तो रटो कम से कम। अगला क्वेश्चन भी यही बोल रहा है, नॉट करेक्ट। आपको ये चीज़ें सबसे पहले गोला मार देनी चाहिए पेपर में। एसिडिक स्ट्रेंथ का कौन सा करेक्ट ऑर्डर नहीं है।
बोलता है एस टू एस, देखो हाइड्राइड जो भी होते हैं ना, जैसे कि मैं इसकी बात करते हैं अपन पहले ही एस टू एस की बात करें, ठीक है, या इसकी बात करें, इनमें क्या होता है हाइड्राइड, ये हाइड्राइड की ये जो ऑर्डर है ना पी ब्लॉक में दे रखा है ट्वेल्थ में, और आ चुका है दो तीन बार एग्जाम में, और इसमें वाटर भी आता है, ठीक है, एच टू ओ भी। तो इसमें होता क्या है, डाउन द ग्रुप जाओगे ना तो साइज़ बढ़ रही है, जैसे जैसे साइज़ बढ़ेगी तो टेलूरियम तो इतना बड़ा हो जाएगा, हाइड्रोजन तो इतना सा है, सल्फर इतना था और हाइड्रोजन इतना सा था, तो छोटे के साथ छोटा रह रहा था, लेकिन छोटे के साथ बड़ा नहीं रहता है। अपन ये बात बहुत बार अपन मैं डिस्कस कर चुका हूँ आपके, अगर आप क्वेश्चन के सारे वीडियोस देख रहे हो तो, तो छोटे के साथ बड़ा नहीं रह पाता है, मतलब कि डाउन द ग्रुप जाओगे तो साइज़ बढ़ेगी, साइज़ एक हाइड्रोजन की साइज़ तो कॉन्स्टेंट हो गई, कांस्टेंट हो गई, लेकिन इसकी बढ़ रही है तो छोटे के साथ बड़ा रहेगा नहीं, तो आसानी से टूट जाएगा, आसानी से टूटेगा तो आसानी से एच दे देगा, एच किस फॉर्म में निकलेगा, एच प्लस से, तो आसानी से एच प्लस निकल जाएगा, और जो आसानी से एच प्लस दे दे वो तो एक अच्छा एसिड होता है। तो हाइड्राइड के केस में down the group acidic strength बढ़ती है, भले कोई सा भी हाइड्राइड हो, नाइट्रोजन का हो, ये कोई से भी हाइड्राइड हो, ठीक है। अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग वगैरह कुछ हो तो वो बात मैं बोल नहीं सकता हूँ, ठीक है, वो एक्सेप्शन आ जाता है बीच बीच में, ठीक है। तीन ऑर्डर दिए हुए पी ब्लॉक के ट्वेल्थ में, तीनों ऑर्डर हाइड्राइड की एसिडिक स्ट्रेंथ का, वो तीनों ऑर्डर आपको याद कर लेने हैं जा करके आज ही आज, ठीक है। उसके बाद में इसमें ये ऑर्डर भी करेक्ट है। अब देखिए इसमें तो क्या हुआ, इसमें अलग अलग एलिमेंट थे, अपन ने साइज देखी कि कौन इजीली एच प्लस देता है। जब एलिमेंट एक होता है ना तब अपन उस केस में उसकी निकालते क्या चीज़ है, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है ना वो directly proportional to oxidation state होती है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो क्लोरीन किसमें, प्लस सेवन में, इसमें प्लस फाइव में, क्लोरीन है ना, इसमें प्लस तीन में, इसमें प्लस वन में। तो ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी, मतलब ये, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। इसमें आप देखोगे फास्फोरस है, इसमें सिलिकॉन है। अब इन दोनों में अगर आप देखोगे तो आपको कुछ भी कॉमन नहीं मिलेगा, तो आप इसकी देखोगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो acidic strength is proportional to electronegativity, ठीक है। मतलब कि ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सारे के सारे करेक्ट हो गए, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। अब मैं बता दूँ आपको एसिडिक स्ट्रेंथ में आपको क्या बता, क्या क्या पता रखना होता है, ठीक है। पहले तो अभी एक तीन क्या क्या याद रखना तो मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ खाली जगह पड़ी है। देखिए एसिडिक स्ट्रेंथ के बारे में जब भी क्वेश्चन आएगा ना, देखिए कि मेटल जो भी होगा ना, मेटल मतलब मेनली एस और एस ब्लॉक मेनली, हालाँकि एल्यूमिनियम वगैरह भी कंपेयर कर सकते हैं आप, एस ब्लॉक वगैरह हो गए वो होंगे बेसिक। एसिडिक स्ट्रेंथ के सारे क्वेश्चन हो जाएंगे ये करने के बाद में, ठीक है। और पी ब्लॉक मैं नॉन मेटल ब्रैकेट में लिखता हूँ, नॉन मेटल, ठीक है।
वो होंगे एसिडिक। और एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है ना वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है और ऑक्सीडेशन स्टेट के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी बढ़ती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में फिर अपन ने और क्या बोला था कि एक बात और बोली थी अपन ने, हाँ, एक वो ईजिली, कौन इजीली एच प्लस दे सकता है ना, वो बात कंपेयर कर सकते हैं अपन लोग। और उसके बाद में एम्फोटेरिक ऑक्साइड के एग्जाम्पल याद रख देने आपको, वही सुनो जनाबे अली बेकार गए सब पंजाबी ऐसे, इनके ऑक्साइड होते हैं एम्फोटेरिक। और एक होते हैं न्यूट्रल, कौन से होते हैं न्यूट्रल, कौन से होते हैं, ये भी इतना याद है तो आपके सारे कम से कम हर साल एक क्वेश्चन आता है, वो हर क्वेश्चन कम क्लियर होगा, एकदम करेक्ट होगा, भले आप पेपर उठा के देख लो सारे। न्यूट्रल कौन कौन से होते हैं, एनओ और एन टू ओ, सी ओ और एक एच टू ओ होता है, पता नहीं कौन होता है, आप देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। चलिए तो ये क्वेश्चन तो हो ही गया। एक लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन, इनकरेक्ट कौन सा है, इनकरेक्ट कौन सा है। तो अभी अपन आईपी का ऑर्डर तो पढ़ के ही आए ना, आईपी फर्स्ट का तो ऑर्डर, थर्ड आईपी का अपने को कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। और आईपी फर्स्ट का ऑर्डर अपन पढ़ के आए हैं, क्या था, ये था sodium मैग्नी sodium magnesium aluminium silicon phosphorus sulphur chlorine और आर्गन। अब इसमें मैंने कहा मैग्नीशियम एल्युमिनियम में एक्सेप्शन आएगा और फास्फोरस और सल्फर में एक्सेप्शन आएगा आईपी वन में। तो एल्युमिनियम पीछे आना चाहिए, मैग्नीशियम बाद में आना चाहिए, ये बात सही है। सोडियम हाँ ठीक है, उसके बाद सिलिकॉन आना चाहिए था, ये भी सही बात है। क्या बोला है इसने, सोडियम आईपी वन का order, sodium aluminium magnesium silicon. देखिए अपन ने ऑर्डर पढ़ा था ना अभी जस्ट अभी, एक मिनट एक मिनट, ये वाला मैग्नीशियम या मैं ये आईपी फर्स्ट का था, सोडियम उसके बाद एल्युमिनियम फिर मैग्नीशियम, सोडियम पे सोडियम सोडियम सही से लिखते हैं एलिमेंट के नाम, सोडियम में बेरिलियम, इसे इसे कंपेयर करते हैं lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen और फ्लोरीन। हाँ यहाँ एक्सेप्शन आएगा और एक एक्सेप्शन आएगा यहाँ पे। तो ऑर्डर क्या होना चाहिए, सोडियम को सबसे पीछे रख दीजिए, फिर एल्युमिनियम, फिर मैग्नीशियम, फिर सिलिकॉन। तो ये ऑर्डर तो करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद मेटेलिक कैरेक्टर का ऑर्डर, Phosphorus, silicon, beryllium, magnesium, sodium. Metallic character, ये I P three की बात है, इतने डी ब्लॉक की इतनी डेप्थ में नहीं पढ़ते हैं, पर ये मेटलिक करेक्टर तो अपन कर सकते हैं। मेटलिक करेक्टर की बात करें तो ये मेटलिक करेक्टर का भी ऑर्डर सही है, क्योंकि पी ये वही वही ऑर्डर जस्ट अपन ऊपर करके आए थे। सोडियम सबसे अच्छा होगा, फिर मैग्नीशियम, फिर बेरिलियम, फिर सिलिकॉन, फिर फास्फोरस, ये भी करेक्ट है। ये रेडियस का ऑर्डर है, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं होता है डी ब्लॉक में। तो पीरियोडिक टेबल एक बार नीचे लेकर आता हूँ मैं आपको दिखाने के लिए। ठीक है, कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? अरे यार यहाँ नहीं रहने और नीचे लेके आती। चलिए कौन कौन से एलिमेंट्स हैं ये? वाई बी, वाई बी कहाँ गया? इसमें आएगा। तुम तो यूँ भी लाजवाब हो, वाई बी ही आएगा, ये रहा। एक मिनट रुकिए आप, बस एक मिनट, लास्ट क्वेश्चन है, सही से कर लेते हैं। चलिए ठीक है, वो सब आपने लिख ही लिया था पहले, नहीं तो वीडियो बैक करके लिख लीजिएगा। ये है अब वाई बी है, सी ई है और एल यू है और एस एम है, हाँ एस एम है, ये चार एलिमेंट है। अब पीरियोडिक टेबल में क्या होता है, लेफ्ट टू राइट साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है। ये फिर लेफ्ट टू राइट तो है, तो सबसे बड़ा होना चाहिए था सी ई, ठीक है, फिर कौन बड़ा होना चाहिए, एस एम, फिर वाई बी और फिर एल यू। ये ऑर्डर होना चाहिए था, ये ऑर्डर नहीं दिया है, तो यही आपका इनकरेक्टमेंट, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। ठीक है, ये एलिमेंट आपको याद रखने हैं, मैं आपको याद करा देता हूँ एलिमेंट कैसे याद रखते हैं। ऐसे याद किया मैंने, ला के पैर नदी में पाँव समुद्र में, यूँ गढ़ तब दिलभर हो, अरे तुम तो यूँ भी लाजवाब हो। लिखने में टाइम ज़्यादा लगता है इसलिए मैंने सीधा कॉपी पेस्ट किया है, बाकी मुझे याद है। ला के पैर नदी में पाँव समुद्र में, यूँ गढ़ तब दिलबर हो, अरे तुम तो यूँ भी लाजवाब हो। इसमें है, ये इसमें आता नहीं है, ठीक है, तो एक्टि-, एक्टिन में ऐसा आता है, थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पुराने आम कम बिकेंगे। थोड़े पहलवान उनसे निपटेंगे, पुराने आम कम बिकेंगे। कैफ़े में ऐसे फरमाओ मैडम नाश्ता लगाओ, ऐसे करके याद करते हैं। और इसमें कोई साइज में एक्सेप्शन ज़्यादा आता नहीं है, तो ये आपका ऐसे आप निकाल सकते थे, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Thank you.